भारतीय फैंस के लिए आज बड़ी खुशी का दिन है। एक ओर भारतीय मेंस टीम ने बांग्लादेशी गेंदबाजों की कुटाई की, तो दूसरी ओर महिला टीम ने भी हाथ से हाथ मिलाए और श्रीलंकाई विमेंस टीम को जमकर कूटा। टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का सबसे बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया है इस टीम ने और पहले बल्लेबाजी करते हुए इतिहास रच दिया है। कप्तान Harmanpreet Kaur, Smriti Mandhana और शेफाली वर्मा ने श्रीलंकाई गेंदबाजों को इतना कूटा कि टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का सबसे बड़ा स्कोर खड़ा हो गया। आपको बता दें कि आज विमेंस टी-20 विश्व कप में भारत का तीसरा मुकाबला था और यह सबसे अहम मुकाबला था, ये डू और डाई वाला मुकाबला था और ये एक बड़े मार्जिन से जीतने वाला मुकाबला था। और यहां पर भारत के सीनियर खिलाड़ियों ने हाथ ऊपर करके श्रीलंकाई गेंदबाजों की बखियां उधेड़ दी। टॉस जीतकर Harmanpreet Kaur ने पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। दुबई के धीमी पिच पर पहले बल्लेबाजी करना बहुत जरूरी था और वही हुआ। पहले बल्लेबाजी करते हुए शानदार पार्टनरशिप हुई Smriti Mandhana और Shafali Verma के बीच। मंधाना के बल्ले से शानदार अर्धशतक निकला तो Shafali Verma मात्र कुछ रनों से अपने अर्धशतक से चूक गई, लेकिन टीम इंडिया को शानदार शुरुआत दिला चुकी थी। इसके बाद बल्लेबाजी करने आई जेमिमा रॉड्रिक्स और Harmanpreet Kaur ने टीम इंडिया को बहुत मजबूत स्थिति में पहुंचाया। टीम इंडिया के स्कोर की अगर बात करें तो शेफाली वर्मा ने 40 गेंदों में 43 रन, Smriti Mandhana ने 38 गेंदों में 50 रन, 4 चौके और एक छक्का लगाया। Harmanpreet Kaur 27 गेंदें बावन रन, 8 चौके और एक छक्का। हरमनप्रीत ने पहली 11 गेंदों में 14 रन बनाए थे, लेकिन अगली 16 गेंदों में उन्होंने 38 रन ठोक दिए, जिसकी बदौलत भारतीय टीम 172 रन बनाने में कामयाब हुई है और वो टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में इतिहास रच चुकी है। टीम इंडिया ने दो में से एक मुकाबला जीता है, पाकिस्तान को हराया था। नेट रन रेट में अभी अपने ग्रुप में चौथे नंबर पर है, लेकिन आज का मुकाबला जीतकर वो दूसरे नंबर पर पहुंच जाएंगे और अगर 40 से ज्यादा रनों से जीतते हैं तो उनका नेट रन रेट पॉजिटिव में आ जाएगा, जो कि बहुत जरूरी है क्योंकि अगला मुकाबला उनका ऑस्ट्रेलिया के साथ है 13 अक्टूबर को, जिसके लिए श्रीलंका को आज बड़े मार्जिन से हराना बहुत जरूरी है। आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहें Oneindia Hindi.